एक लड़की थी जो कृष्ण जी की अनन्य भक्त थी, बच्पन से ही कृष्ण भगवान का भजन करती थी, भक्ती करते करते बड़ी हो गई, भगवान की क्रिपा से उसका विवा भी श्रीधाम व्रिंदावन में किसी अच्छे घर में हो गया, विवा होकर पहली बार व्रिं पहुचते पहुचते उसे शाम होगे, पती ब्रिंदावन में यमुना किनारे रुक कर कहने लगा, देखो शाम का समय है, मैं यमुना जी में सनान करके अभी आता हूँ, तुम इस पेड के नीचे बैठ जाओ, और सामान की देखरे करना, मैं थोड़े ही समय में आ जाओंग यहीं सामनी ही हूँ, कुछ लगे तो मुझे आवास दे देना, इतना कहकर पती चला गया, और वह लड़की बैठ गई, अब एक हाथ लंबा घूंगट निकाल रखा है, क्योंकि गाव है, ससुराल है, और वहीं बैठ गई, मन ही मन विचार करने लगे, कि देखो ठाकुर ज की कितनी क्रिपा है, उन्हें मैंने बच्पन से भजा, और उनकी क्रिपा से मेरा विवा भी श्री धाम विंदावन में हो गया, मैं इतने वर्षों से ठाकुर जी को मानती हूँ, परन्तु अब तक उनसे कोई रिष्टा नहीं जुडा, फिर सोचती है ठाकुर जी की उम्र क देवर हुए, अब तो ठाकुर जी से नया संबन जोड़कर बड़ी प्रसन हुई, और मन ही मन ठाकुर जी से कहने लगी, देखो ठाकुर जी, आज से मैं तुम्हारी भावी, और तुम मेरे देवर होगे, अब वो समय कब आएगा, जब तुम मुझे भावी भावी कहकर ये भावी कहकर कौन बुला रहा है, नहीं थी, इसलिए गुंगट उठाकर नहीं देखा, कि गाव के किसी बड़े बुठे ने देख लिया तो बड़ी बदनामी होगी, अब वो बालक बार बार कहता, पर वो उत्तर न देती, बालक पास आया और बोला, भावी नेक अपना चहरा तो देखाई थे, अब वो सुचने लगी, अरे ये बालक तो बड़ी जिद कर रहा है, इसलिए ये कस के गुंगट पकड़ कर बैट गई, कि कहीं गुंगट उठाकर देख न ले, लेकिन उस बालक ने जबरदस्ती गुंगट उठाकर चहरा देखा, और भाग गया, चिंता मत करो, प्रिंदावन बहुत बड़ा थोड़ी है, कभी किसी गली में लड़का मिल गया तो हड़ी पसली एक कर दूंगा, फिर कभी ऐसा नहीं कर सेकेगा, तुम्हें जहां भी दिखे मुझे जरुर बताना, फिर दोनों घर गए, कुछ दिन बाद उसकी सांस ने अ पत्नी ठाकुर जी के दर्शन के लिए मंदिर जाते हैं, मंदिर में बहुत भीर थी, लड़का कहने लगा, देखो, तुम स्त्रियों के साथ आगे जाकर दर्शन करो, मैं भी आता हूँ, अब आगे गई, पर घुंगट नहीं उठा थी, उसे डर लगता, कोई बढ़ा बू लगी तो डर्शन कैसे करेगी, अब उसने अपना घुंगट उठाया, और जो बांके बिहारी जी की और देखा, तो बांके बिहारी जी की जगा, वही बालक मुस्कुराता हुआ दिखा, तो एक दम से चिल्लाने लगी, सुनिए जल्दी आओ, जल्दी आओ, पती पीछे से भागा भागा आया, बोला, क्या हुआ, लड़की बोली, उस दिन जो मुझे भाबी भाबी कहकर भागा था न, वह बालक मिल गया, पती ने कहा, कहा है, अभी उसे देखता हूँ, ठाकुर जी की और इशारा करके बोली, ये रहा, आपके सामने ही तो है, उसके पती ने जो देखा, तो अवाक रह गया, और वहीं अपनी पत्नी के चरणों में गिर पड़ा, और बोला, तुम धन्य हो, वास्तो में तुम्हारे रदय में सच्चा भाव ठाकुर जी के प्रती है, मैं इतने वर्शोर से विरिंदावन में हूँ, मुझे आज तक उनके दर्शन नहीं ह और तेरा भाव इतना उच्च है, कि बिहारी जी ने तुझे दर्शन दे दिये, इसलिए ये कहते है, भगवान भाव के भुखे है, किसी की धन दौलत मिठाई के नहीं, दोस्तों, आपके इस वीडियो के बारे में क्या राए है, नीचे कमेंट करके ज़रू बताएगा, औ अगर आपके इस वीडियो अच्छा लगा हो तो शुछ लाइक करेगा, शेयर करेगा, शेयर करेगा,